कोई ब्रांड का कपड़ा काफ़ी दूसरे ब्रांड से महंगा क्यों होता है? आप कोई भी नॉर्मल कपड़ा आप लेने जाते हैं, कोई नॉर्मल शर्ट, टी शर्ट कोई भी नॉर्मल दुकान से लेने जाते हैं, तो उसका जो प्राइस है उसी कपड़ा को अगर ब्रांड में लेते हैं तो उसका महंगा होता है। क्या कारण है, क्यों आखिर क्यों उसका महंगा क्यों होता है? कभी कभी आपने ये सोचने की कोशिश किया है कि आखिर महंगा क्यों होता है? आप कोई भी ब्रांड का जूता खरीद लीजिए, कोई ब्रांड का शर्ट खरीद लीजिए, कोई ब्रांड का टी शर्ट खरीद लीजिए, वो काफ़ी महंगा होता है। आप कोई जनरल अगर दुकान से खरीदने जाते हैं या कोई मॉल से खरीदते हैं, वो महंगा होता है। क्या कारण है? आइए इस फैक्टर को हम विशेष चर्चा करते हैं कि आखिर क्या कारण है कि महंगा होता है। तो हाय फ्रेंड, नमस्कार, आप देख रहे हैं Sharma-TextileGyan. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक कि आखिर कोई भी ब्रांड का कपड़ा महंगा क्यों होता है, क्या कारण है कि महंगा होता है। इसका ये कारण है, इसमें तीन फैक्टर होते हैं। पहला पहला होता है उसकी ड्यूरेबिलिटी, मतलब टिकाऊपन, और दूसरा होता है उस पर प्रोसेस, और तीसरा होता है उसकी एग्जामिनेशन, टेस्टिंग, वो सारे पास होते हैं। पहला पहला प्रोसेस में क्या होता है कि वो कितना मजबूत है, ये उस पे, उस फैब्रिक पे, उसके स्टिचिंग पे, उसके जो भी उसमें एसेसरीज लगे हुए हैं उसमें सारे वो टिकाऊपन होते हैं, मजबूत होते हैं। यानी कहने का मतलब वो टेस्टेड होता है, जांच किया हुआ होता है। यही कारण है कि उस पे जो प्राइस लगता है, यानी कि उसमें जो प्रोसेस होता है उसमें कई प्रोसेस से गुजरना रहता है, उस फैब्रिक कई प्रोसेस किया जाता है। यही कारण है कि जो भी प्रोसेस करते हैं उसमें क्या होता है, उसमें पैसे लगते हैं, चाहे कोई भी प्रोसेस हो। यानी कि जितने भी उसमें ज़्यादा प्रोसेस होंगे उसमें उतना ही उसका वैल्यू जो है से प्राइस ऐड होगा। तीसरा है टेस्टिंग। ये टेस्टिंग क्या होता है, टेस्टिंग क्यों ज़रूरत है? यानी कोई भी फैब्रिक या कोई भी गारमेंट को, प्रोडक्ट को बनाने से पहले और बनाने के बाद ये काफ़ी टेस्ट किया जाता है, ताकि उसकी जो पहला वाला जो पार्ट्स है यानी कि ड्यूरेबिलिटी को कंफर्म कर सके कि आखिर इसके ड्यूरेबिलिटी कितनी है। टेस्टिंग पे ही निर्भर रहता है कि कितना इसका ड्यूरेबिलिटी है, और टेस्टिंग करने में पैसे लगते हैं। जो जनरल कपड़ा होता है या जो जनरल आप ब्रांड को खरीदते हैं उसका उतना टेस्टिंग नहीं होता है, जबकि कोई अगर आप ब्रांड को खरीदते हैं तो उसमें काफ़ी टेस्टिंग होता है, काफ़ी प्रोसेस होता है, और ये सारे प्रोसेस करने में, टेस्टिंग करने में क्या लगता है, पैसे, यानी कि प्राइस ऐड होता है। यही कारण है कि कोई भी ब्रांड का कपड़ा जो होता है वो महंगा होता है। एक सबसे बड़ी बात कि कोई भी ब्रांड का एक जो कोई भी ब्रांड का एक प्राइस सबसे महत्वपूर्ण होता है उसका बढ़ने का, उसका एडवर्टीजमेंट। जो बड़ा ब्रांड है वो एडवर्टीजमेंट पे पैसे ज़्यादा खर्च करते हैं, तो वो भी क्या कस्टमर से ही लिए जाते हैं, वो भी ऐड होता है उसी प्रोडक्ट के प्रोडक्ट में। तो यही कारण है कि कोई भी ब्रांड का आप कपड़ा खरीदते हैं तो उसका जो प्राइस है बढ़ जाता है। अन्य जनरल जो कपड़ा खरीदते हैं उससे कई गुना प्राइस उसका ज़्यादा होता है। आई होप इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखे होंगे। तो मिलते हैं इसी तरह से नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।